2019 में पूरे देश ने Chandrayaan 2 का लॉन्च देखा, लैंडिंग भी देखा। पर क्या आपको बताइए लॉन्च एक्चुअली 2013 में होना था और ये डिले russia के वजह से हुआ? यही नहीं, russia के इस डिले के वजह से मंगलयान ने जन्म लिया। क्या बोल रहा हूँ मैं, आप कंफ्यूज हो चुके हो, समझाता हूँ। तो Gareeb Scientist में सबका स्वागत है। आज हम जानेंगे Chandrayaan 2 और मंगलयान की एक अजीब सी कहानी। ये टाइम है 2007 का। 2007 में डील किया गया कि Chandrayaan 2 हम russia के साथ करेंगे। ये डील Chandrayaan 1 के लॉन्च होने से पहले की गई। Chandrayaan 1 2008 में लॉन्च हुआ। डिसाइड किया गया था दोनों एजेंसीज के बीच, इंडिया के ISRO और russia के Roscosmos, की इंडिया जो है orbiter बनाएगी, यानी जो सैटेलाइट चांद के आर पार घूमेगी, और रोवर बनाएगी जो सरफेस पे रहेगा। russia जो है वो लैंडर प्रोवाइड करेगी। आप इस इमेज में देख सकते हो, ये था एक्चुअल डिजाइन जो प्लान था। आप देख सकते हो उस डिजाइन में और आज के जो हम फाइनली Chandrayaan 2 के लिए गए उसमें कितना फर्क है। ये जो आप लैंडर डिजाइन देख रहे हो ये russia का काफ़ी एक हिस्टोरिक कह सकते हो या लेगेसी वाला लैंडर है, डिज़ाइन है, क्योंकि उनके काफ़ी मिशंस हो चुके हैं लूना के इस लैंडर, सिमिलर लैंडर डिज़ाइंस के ऊपर। पर एक ऐसा मोड़ आया जब russia ने डिसाइड किया कि वो आगे नहीं बढ़ सकते, इंडिया ने डिसाइड किया कि इंडिया खुद का लैंडर बनाएगा, russia के साथ नहीं जाएगा। वो क्या मोड़ था? ये मिशन है फोबोस ग्रंट मिशन। तो russia का मिशन होने वाला था जिसका नाम है फोबोस ग्रंट। ग्रंट मतलब मिट्टी russia में, फोबोस मतलब फोबोस जो मंगल यानी मार्स का एक मून है जिसे कैप्चर्ड मून माना जाता है, उसके अराउंड russia एक स्पेसक्राफ्ट भेजने वाली थी। इनफैक्ट ISRO के मंगलयान ने फोबोस का एक फोटो भी लिया था कुछ सालों पहले, जो आपको स्क्रीन के ऊपर है। तो इस फोबोस ग्रंट मिशन के स्पेसक्राफ्ट के बेसिकली तीन पार्ट्स थे। एक था मेन प्रोपल्शन मॉड्यूल जो इसे धरती के ऑर्बिट में स्टेबलाइज करेगा, धरती से बाहर लेके जाएगा और कोर्स करेक्शंस वगैरह जो करने हैं वो करेगा, प्लस मार्स के अराउंड ऑर्बिट में उसे इंसर्शन करने में हेल्प करेगा। ये होने के बाद ये सेपरेट हो जाता मेन मॉड्यूल। प्रोपल्शन मॉड्यूल के ऊपर एक चाइनीज सैटेलाइट भी होने वाली थी जो वो मार्स के एटमॉस्फेयर में डिप्लॉय करता। ये चाइना का पहला मार्स मिशन होने वाला था। और फिर ऊपर के जो लैंडर पोर्शन है वो टेक ओवर कर लेते हैं। लैंडर अपना ऑर्बिट मैनूवर करता फोबोस के अराउंड और फोबोस के अराउंड खुद को इंसर्ट कर लेता। फिर वो एक लैंडिंग मैनूवर अटेम्प्ट करता जहां से वो ऑर्बिट से धीरे धीरे फोबोस के सतह पे लैंड करने जाएगा। लैंड करते ही वो उसकी मिट्टी कलेक्ट करेगा। उसके ऊपर एक रोबोटिक आर्म था छोटा सा, वो रोबोटिक आर्म एक छोटे दो चेम्बर्स में डालता और फिर वो दो चेम्बर से मिट्टी ऊपर के कैप्सूल्स में जाती, एक छोटे ट्यूब की तरह। वो ट्यूब एक कैप्सूल में था। जैसे ही कंप्लीट होता है तो वो सेपरेट हो जाता ऊपर से और फिर वापस धरती की तरफ आता और री एंटर करता। ये था प्लान्ड मिशन, पर वैसे गया नहीं। लॉन्च सक्सेसफुल था। व्हीकल ने लॉन्च किया, उसे ऑर्बिट में प्लेस किया, पार्किंग ऑर्बिट में, और फिर कम्युनिकेशन लॉस्ट हुआ।
russia ने बहुत ट्राई किया ये से वगैरह अदर दूसरे एजेंसी सब मिलके बहुत ट्राई किया कम्युनिकेट करने को, पर नहीं हो रहा था। उनका टाइम खत्म हो जा रहा था क्योंकि अगर वो टाइम पे कम्युनिकेट नहीं करते तो वापस री एंटर करता धरती पे और खत्म, फिर वेस्ट हो जाता वो मिशन। 2011 के एंड में लॉन्च हुआ था। 2012 तक उन्हें टाइम था जनवरी के आसपास, नवंबर के आसपास लॉन्च हुआ और वो बहुत ट्राई किए पर सक्सेसफुल नहीं हुआ। मेन प्रोपल्शन मॉड्यूल फायर नहीं हुआ जो उसे लेके जाता मार्स तक और फिर जनवरी के एंड में उसने री एंटर कर लिया। russia ने बहुत अलग अजीब चीज़ों पे ब्लेम किया। वो एक टाइम कह रहे थे कि किसी एनिमी नेशन ने सिग्नल्स फायर करके उसे बंद करवाया या जो भी करवाया। फाइनल ऑफिशियल रिजल्ट ये था कि उसे रेडिएशन की वजह से उसके कंप्यूटर्स रिस्टार्ट हुए और फिर वो सेफ मोड में चला गया और कभी वापस नहीं आया। अब प्रॉब्लम ये था कि इस मिशन के काफ़ी सारी चीज़ें लिंक थे हमारे chandrayaan 2 के लैंडर से और russia ने बोला कि उसे पूरा री इवेल्युएट करना पड़ेगा, काफ़ी सारे चेंजेस करने पड़ेंगे। इंडिया ने कहा कि 2015 तक करते हो तो ठीक है, क्योंकि ओरिजिनल 2013 था और ये कांड उनका 2012 में हुआ था, अर्ली 2012। तो इंडिया ने कहा कि 2015 तक हम वेट कर सकते हैं, पर फिर russia बोलने लगा कि उसे और टाइम लग सकता है और बजट वगैरह इश्यूज आने लगे Roscosmos को। फिर फाइनली भारत ने डिसाइड किया कि वो खुद का लैंडर बनाएगी। तो आप देख सकते हो 2012 से, यानी मिशन chandrayaan 2 2007 में हुआ था और 2019 में लॉन्च हुआ, मतलब 12 साल का डिफरेंस था स्टार्ट और एंड तक। तो यहाँ मंगलयान कहाँ आता? देखो मैंने कहा था तीन पार्ट्स थे उस चीज का। orbiter जो इंडिया बनाएगा, यानी सैटेलाइट जो मून के अराउंड होगी, लैंडर russia का, रोवर इंडिया का। अभी orbiter ऑलमोस्ट रेडी था, तो फिर डिसीजन ले लिया गया उस टाइम जो Chandrayaan 1 और Chandrayaan 2 के हेड थे एम Annadurai sir और उनकी ISRO की पूरी टीम से कि इस orbiter को हम रिकॉन्फ़िगर कर सकते हैं और मार्स को भेज सकते हैं। तब जन्म हुआ मंगलयान का। तो मंगलयान ही Chandrayaan 2 है। <laughs> जो भी है, उन्हें बहुत रिकॉर्ड टाइम में आई थिंक 11 महीने या 12 महीने के अंदर उन्होंने उसे रिकॉन्फ़िगर वगैरह करके लॉन्च किया, क्योंकि हर 18 महीने ही एक अपॉर्चुनिटी आती है आपको मार्स को कुछ भेजने के लिए, और उसके लिए फिर सेपरेट science इंस्ट्रूमेंट्स भी एकदम रिकॉर्ड टाइम में डेवलप किए गए। ऑब्वियसली मंगलयान एक हार्डकोर science मिशन नहीं है, वो more of a technique technical demonstrator है, पर जो भी हुआ वो मंगलयान उसी के कारण जल्दी लॉन्च हो पाया। तो ये थी एक इंटरेस्टिंग कहानी हमारे स्पेस इंडस्ट्री की या स्पेस हिस्ट्री की। आई होप आपको पसंद आया, हो सके तो मेंबर बन जाओ। ज्ञान की गरीबी सबसे बड़ी। जय हिंद, जय Bharat. Special thanks to Kartika Dewal, Butla Chaitanya, Jayam Sharma, Rohit Suvarna, Harman Sangha, Narayan Prasad, Sumit Ronda, Himanshu Shankar, Gaurav Bajaj, Gagandeep Bhatia, Siddharth Krishnan, Sachin Yadav, Khushboo Mehta, Akash Patel, एक एनोनिमस, तन्मय देशपांडे, विक्रम वर्मा, अभिषेक श्रीवास्तव, निशन कुमार, प्रिंस बंसल, विनय अग्रवाल और प्रीतम। सब मेंबर्स को बहुत शुक्रिया।